सभी दर्शक बंधुओं का फिर स्वागत है एक नए वीडियो में आपके अपने YouTube channel Ayurved station पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम ज्योतिष्मती तेल के बारे में तीन बातें करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहली है इसके क्या क्या मेन बेनिफिट्स है, दूसरा इसको लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी है, क्या परहेज रखने हैं या किसको क्या नुकसान हो सकता है, और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों आपको इसे कितनी मात्रा में यूज़ करना है, किसको ज़्यादा करना है, किसको कम करना है, ये तीनों चीज़ें इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो में आप एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। आपके सामने है दोस्तों patanjali का दिव्य ज्योतिष्मती तेल, जो कि अभी सबसे बढ़िया क्वालिटी का जो ज्योतिष्मती यानी कि malkangani का जो ऑयल चल रहा है वो है patanjali का दिव्य फार्मेसी का ज्योतिष्मती ऑयल। अगर इसके फ़ायदों के बारे में बात की जाए तो इसको जैसे ही आप नाक में डालेंगे ये सबसे पहले आपके कफ को दूर करेगा, आपके गले में, आपके फेफड़ों में जो भी कफ जम रहा है उसको बाहर निकालेगा। दूसरा बेनिफिट, ये आपके सिर दर्द को बिल्कुल ख़त्म कर देगा, यानी कि आपको माइग्रेन की समस्या है, एपिलेप्सी की समस्या है तो उसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा। तीसरा, इसको यूज़ करने से कभी आपको नजला की समस्या नहीं होगी। नजला के कारण दोस्तों बालों का असमय झड़ना, सफ़ेद होना, आंखों की रोशनी कम होना, सिर दर्द होना, ये समस्या होती है, ये आपको कभी नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों अगर इस पर लिखे हुए कुछ इंडिकेशन अगर अपन देखें तो आप देख सकते हैं उष्णा, स्वेदनजनक यानी कि ये आपके शरीर से पसीने को बाहर निकालता है, उत्तेजक, बुद्धि यानी कि आपकी बुद्धि को तीव्र करेगा, आपकी मानसिक क्षमता को बढ़ाएगा, आपकी याद रखने की कैपेसिटी को बढ़ाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं स्मृतिवर्धक जो आपको मैंने बता दिया है, वातहर यानी कि ये वात रोगों को हरता है। आपको यदि जोड़ों में दर्द रहता है, जॉइंट पेन है, कंधे में, कमर में दर्द है, किसी भी प्रकार का दर्द रहता है जो कि वात रोगों से होता है, वो आपको नहीं होगा। उसके बाद आप देख सकते हैं वात नादी यानी कि वही वात हर हो गया। बल्य एवं त्वक दोष हर, बल्य यानी कि बल भी प्रदान करेगा आपके शरीर को, और त्वक दोष हर यानी कि आपके शरीर में से किसी प्रकार का बुखार आ रहा है, दोष आ रहा है, तो उसको भी ये हरने का काम करेगा। तो दोस्तों छोटे से लेके बड़े कई बेनिफिट होगा इसको यूज़ करने से। अगर आप बात करें इसकी सावधानी या इसको परहेज, तो जो छोटे बच्चे हैं और महिलाएं हैं जो कि प्रेग्नेंट रहती है उन्हें, और तीसरा जिन्हें एपिलेप्सी की समस्या है उनको इस तेल का इस्तेमाल वैद्य के परामर्श से ही करना है, बिना किसी जानकारी के, बिना किसी डॉक्टर के परामर्श के इस तेल का उपयोग उन्हें नहीं करना है। अंत में अगर बात करें इसको यूज़ करने के तरीके की, तो दोस्तों इस पर लिखा हुआ है एक्सटर्नल यूज़, यानी कि आपको इसे नाक में ही डालना है, अभी पीने में यूज़ नहीं करना है। सामान्य अवस्था में पाँच पाँच बूंद आप दोनों नाकों में डाल सकते हैं, और यदि आपको बहुत ज़्यादा कफ हो रहा है, गले में खराश हो रही है, तो आप इसकी दस दस बूंद भी वैद्य के परामर्श से यूज़ ले सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो की जानकारी आपको कैसी लगी या मुझे comment सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो यदि आपको पसंद आए वीडियो को लाइक करें और साथ ही आप इसे अधिक से अधिक संख्या में शेयर भी करें ताकि और लोगों को भी इससे बेनिफिट मिले। ओम।